हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Exercise 3.1 जिसके दो क्वेश्चन रखे गए हैं नई बुक के अंदर, तो हम उनको आज पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट रखा गया है और एक क्वेश्चन नंबर जो फाइव है इसको रखा गया है। What is a regular polygon, state the name of a regular polygon of three side, four side और सिक्स साइड। बाकी जो क्वेश्चन है सेवन तक इन सभी को हटा दिया गया है। तो सबसे पहले हम जो Exercise है 3.1 इसके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सोल्व करते हैं। Given here are some figures, यानी हमें कुछ फिगर्स दिए गए हैं, तो इनके बारे में हमें जो नीचे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं इनमें हम इनके रिप्लाई करेंगे। यह टोटल हमें एट फिगर्स दिए गए हैं। तो सबसे पहले हमें क्वेश्चन में ये पूछा गया है classify each of the them on the basis of the following simple curve. तो सिंपल कर्व के लिए हमें ये बताना है कि जो हमें शेप दी गई है इसके अंदर सिंपल कौन कौन से हैं, तो उनके बारे में हम बताएंगे। तो सिंपल जो कर्व है वो कौन कौन सी होती है, जैसे कि यहाँ पे ये जो शेप है वो सिंपल है, बनी हुई है, ये भी सिंपल है, ये सिंपल नहीं है क्योंकि इसको बनाने के लिए एक सर्किल अंदर की तरफ बनाया फिर उसके बाद में ऊपर की तरफ बनाया गया है। इसके अंदर जो स्टार है वो एक दूसरे को लाइन को क्रॉस कर रही है, तो ये सिंपल शेप नहीं है। और इसके अंदर यहाँ ऐसे बनाया गया सर्किल, फिर इसको मैच किया गया, तो ये भी सिंपल कर्व नहीं है। ये जैसे कि ये सिंपल शेप बनाएंगे, ये सिंपल बना रखा है और ये क्या है, सिंपल है। तो इसमें कौन कौन से जो नंबर है वो सिंपल है, तो इसमें फर्स्ट का आंसर हो जाएगा वन टू थ्री नहीं है, फोर नहीं है, एक फाइव हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, सेवन हो जाएगी, यानी one two five six seven होगा। थ्री फोर और जो एट है वो सिंपल नहीं है। इसके बाद में सेकंड क्वेश्चन आता है simple close curve. Simple close curve, तो सभी जो शेप है वो क्लोज ही है, लेकिन हमें सिंपल बोला गया है। तो सिंपल जैसे कि हमने अभी सबसे पहला क्वेश्चन किया है सिंपल कर्व, तो ये सिंपल कर्व है और इनमें से हमें ये देखना है कि क्लोज कौन कौन सा है। तो ये फर्स्ट वाला ये भी क्लोज है, ये भी क्लोज है, ये भी क्लोज है, ये भी क्लोज है और ये भी क्लोज है। तो सेकंड का आंसर भी ये होने वाला अपना वन टू फाइव सिक्स और सेवन। इसके बाद में थर्ड क्वेश्चन है पॉलीगॉन। तो पॉलीगॉन के लिए मैंने आपको जो इंट्रोडक्शन है उसके अंदर बताया था कि पॉलीगॉन्स किसको बोला जाता है। पॉलीगॉन्स के लिए मैं जो लाइन सेगमेंट है वो देखनी है। अगर रेगुलर पॉलीगॉन्स के लिए बोले तो हम रेगुलर पॉलीगॉन्स के लिए ऑल साइड इक्वल देखेंगे, लेकिन यहाँ पे ओनली पॉलीगॉन्स बोला गया तो पॉलीगॉन्स के लिए लाइन सेगमेंट होना चाहिए। तो लाइन सेगमेंट से ये से बनी हुई है, जैसे कि यहाँ लाइन सेगमेंट है सभी, ये भी सभी लाइन सेगमेंट है। इसमें ये लाइन सेगमेंट नहीं है क्योंकि ये मुड़ी हुई लाइन है, ये लाइन सेगमेंट है लेकिन एक दूसरे को क्रॉस कर रही है। यहाँ लाइन सेगमेंट नहीं है, ये लाइन सेगमेंट है ये है लेकिन ये लाइन सेगमेंट नहीं है, यहाँ पे ये लाइन सेगमेंट नहीं है और ये भी लाइन सेगमेंट नहीं है। तो इसके अंदर फर्स्ट और जो सेकंड है वो ओनली लाइन सेगमेंट से बनी हुई शेप है, तो फर्स्ट और सेकंड थर्ड का आंसर हो जाएगा, यानी जो पॉलीगॉन्स है वो अपना फर्स्ट और सेकंड ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डी, कन्वेक्स पॉलीगॉन। तो कॉन्वेक्स पॉलीगॉन के अंदर हमने इंट्रोडक्शन में देखा था कि कॉन्वेक्स पॉलीगॉन कौन सा होता है, तो एक बार फिर से बता देता हूँ मैं आपको। कॉन्वेक्स पॉलीगॉन जिसके अंदर जो डायगोनल्स है वो अंदर की तरफ बनेगी और जो कॉन्केव पॉलीगॉन्स उसमें जो डायगोनल्स है वो बाहर की तरफ बनती है। तो पॉलीगॉन्स सबसे पहले मैं देखना है कि पॉलीगॉन्स इस टोटल जो एट दिए गए उसमें पॉलीगॉन्स फर्स्ट और सेकंड ही है, जो कि हमने अभी क्वेश्चन सी में देखा है कि पॉलीगॉन्स कौन सा है, तो फर्स्ट और सेकंड ही है। और इन दोनों में से ही बताना है कि कॉन्वेक्स कौन सा और कॉन्केव कौन सा है। तो कॉन्वेक्स पूछा सबसे पहले, तो कॉन्वेक्स के अंदर जो डायगोनल्स है वो अंदर की तरफ बनती है, तो अपना जो शेप है सेकंड इसमें अंदर की तरफ बनेगी, तो जो डी का आंसर है वो जाएगा टू, डी का आंसर होगा टू। और इसके बाद में जो लास्ट क्वेश्चन बचेगा अपना ई, इसमें बोला गया कॉन्केव पॉलीगॉन। तो कॉन्केव पॉलीगॉन के अंदर जो डायगोनल्स है वो बाहर की तरफ बनती है, तो इस शेप के अंदर जो डायगोनल्स है वो बाहर की तरफ बन रही है, तो अपना जो लास्ट आंसर है वो जाएगा वन। यह था अपना फर्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद में question number second, third, fourth को हटा दिया गया है और लास्ट क्वेश्चन अपना five, what is a regular polygons, यानी रेगुलर पॉलीगॉन्स क्या होता है। तो मैंने आपको बताया था पॉलीगॉन्स जैसे कि लाइन सेगमेंट से मिलके बनता है और रेगुलर पॉलीगॉन्स इक्वल साइड से मिलके बनता है और उसमें जो एंगल्स होते हैं वो भी सभी इक्वल्स होते हैं। तो इसकी जो डेफिनेशन है वो हम इस प्रकार से राइट करेंगे, a polygon with equal side and equal angles, यानी एक पॉलीगॉन वो होती है जिसके अंदर इक्वल साइड होती है और इक्वल ही उसके एंगल्स होते हैं। फिर इसके बाद में हमें ये बोला गया है कि state the name of regular polygon of three side, four side and six side, यानी थ्री साइड और फोर साइड और सिक्स साइड के अकॉर्डिंग हम इनके नेम बताने हैं। तो थ्री साइड के अकॉर्डिंग, क्योंकि यहाँ पे रेगुलर पॉलीगॉन्स की बात की गई तो रेगुलर पॉलीगॉन्स का मतलब होता है कि इसमें ऑल साइड इक्वल होनी चाहिए। ऐसा ट्रायंगल जिसके अंदर तीनों वैल्यू, जो तीनों एंगल्स या तीनों साइड इक्वल होती है तो उसको बोला जाता है Quadrilateral ट्रायंगल्स।
और फोर साइड से मिलके जो शेप बनती है वो होता है स्क्वायर। और अगर सिक्स साइड से मिलके जो शेप बनती है उसको बोलते हैं हेक्सागोन। लेकिन अगर ऑल साइड इक्वल है, रेगुलर है, इसलिए उसको रेगुलर हेक्सागोन बोला जाएगा। और अगर पेंटागोन है उसको रेगुलर पेंटागोन बोला जाएगा। और ऑक्टागोन है तो उसको रेगुलर ऑक्टागोन बोला जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसकी जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है उसकी डेफिनेशन और उसके फर्स्ट सेकंड जो थर्ड है उनके आंसर इस प्रकार से आप राइट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम जो Exercise 3.2 है हम उसको सोल्व करेंगे।